एसएन मेडिकल कॉलेज के सर्जरी विभाग ने नेशनल पीडियाट्रिक सर्जरी डे सेलिब्रेट किया। इस डे को सेलिब्रेट करने का मकसद लोगों को बच्चों में हो रही जन्मजात विकृतियों के बारे में जागरूक करना था। सर्दी बढ़ने के साथ ही Agra में सर्वाइकल व साइटिका के मरीज बढ़ने लगे हैं। यहाँ नसों में सूजन और कमर दर्द से मरीज परेशान हो रहे हैं।
देश में 1965 से नेशनल पीडियाट्रिक सर्जरी दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का मकसद लोगों को जागरूक करना है कि जन्मजात विकृतियों का इलाज गर्भ के साथ शिशु के पैदा होने के बाद भी किया जा सकता है। सही समय और सही जांच से कई तरह के रोग समय पर पकड़े जा सकते हैं।
ये आज के दिन 29 दिसंबर को हम लोग पीडियाट्रिक सर्जरी डे के रूप में मनाते हैं। इसका कारण है कि लगभग अट्ठावन साल पहले 1965 में आज ही के दिन paediatric surgery as a super speciality general surgery से सेपरेट होके एक सेपरेट चैप्टर, एक सेपरेट बॉडी बनाई गई थी। तो हर साल हम फाउंडेशन डे को अपने पीडियाट्रिक सर्जरी डे के बारे में मनाते हैं।
प्रोग्राम बहुत अच्छा रहा। आज बेसिकली 29 दिसंबर को हम लोग पीडियाट्रिक सर्जरी डे मनाते हैं। ये हमारी ऑर्गेनाइजेशन है Indian association of paediatric surgeon 1965 में स्टार्ट किया था। इसका बेसिक पर्पज़ ये था कि हम आम पब्लिक में आपके जागरूकता फैलाएं कि जो जन्मजात विकृति होती है उसका करेक्शन किया जा सकता है और बच्चों को बचाया जा सकता है।
एसएन मेडिकल कॉलेज में पहली बार नेशनल पीडियाट्रिक सर्जरी डे मनाया गया, जिसमें एसएन मेडिकल कॉलेज के सर्जरी विभाग के सभी चिकित्सक, जूनियर डॉक्टर और मेडिकल छात्र छात्राओं को इस कार्यक्रम में बुलाया गया।
दोस्तों, ये हमारे लिए बहुत ही हर्ष का विषय है कि आज हम fifty eighth day of paediatric surgery celebrate कर रहे हैं। बेसिकली ये सेलिब्रेशन जो है एक वर्ड है, लेकिन हम ये जो काम कर रहे हैं आज ये मोटिवेशन के लिए कर रहे हैं।
हाँ, आज जो हम लोगों का एक सेलिब्रेशन है वो बेसिकली पीडियाट्रिक सर्जरी डे होता है साल में एक बार उनतीस दिसंबर को, जिसमें पीडियाट्रिक सर्जरी और न्यूरल सर्जरी से जुड़ी शिशु चिकित्सा से शल्य चिकित्सा जुड़ी बातों पे हम डिस्कस करते हैं। मेनली इस चिकित्सा को प्रचार प्रसार के लिए, जिससे कि समाज में अवेयरनेस आए, लोग समझ जाएं कि बच्चों की सर्जरी अब संभव है और ये बीमारियां ज़्यादातर ठीक हो जाती हैं।
नेशनल पीडियाट्रिक सर्जरी डे मनाने से लोगों को जागरूक किया और वहीं जन्मजात विकृतियों का इलाज आज के समय में उपलब्ध है और सरकारी क्षेत्र में भी इसका इलाज किया जा रहा है। SeaNews के लिए लक्ष्मी राज सिंह की रिपोर्ट।